आधार को लेकर यूआईडीएआई की तरफ से एक नया अपडेट आया है। जो भी इसके यूजर्स हैं वो इसका बेनिफिट उठा पाएंगे। जैसा कि आप सबको पता होगा कि 14 सितंबर तक 2023, 14 सितंबर 2023 तक फ्री में डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने की सर्विस को एक्सटेंड किया गया था। लेकिन अब बहुत सारे लोगों ने क्या हुआ कि डॉक्यूमेंट्स अपडेट नहीं कर पाए थे, तो यूआईडीएआई ने इसको एक्सटेंड कर दिया है 14 दिसंबर 2023 तक। तो कैसे आपको आधार पर अपने डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने हैं फ्री में, वो मैं बताने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप। तो स्किप करके वीडियो को मत देखना। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। मैं हूं इमाम और आप देख रहे हो fibre with double I by India Today. आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में मैंने जो इसका लिंक है वो डाल दिया है, तो जिससे आपको सहूलियत हो जाएगा उस लिंक पे जाने पे, उसके बाद स्टेप्स को फॉलो करने के लिए। बाकी स्क्रीन पे तो आ ही जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने लैपटॉप में ब्राउजर ओपन करना है और वहां पे लिखना है U I D A I G O V dot in, उसके बाद एंटर कर देना है। अब जैसे ही आप एंटर करोगे तो यू आई डी ए आई की जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी और उसके बाद आपको आधार वाले सेक्शन में जाना है। वहां अपडेट डेमोग्राफिक डाटा और चेक स्टेटस सेलेक्ट करना है। उसके बाद लॉगिन पेज सामने आ जाएगा और लॉगिन करने से पहले हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ डॉक्यूमेंट्स अपडेट का एक सेक्शन है जहां रेड कलर में साफ-साफ लिखा हुआ है 14 दिसंबर 2023 तक फ्री में अपडेट करा सकते हो। तो अगर उसको सिलेक्ट करते हो तो यहाँ what to submit के डिटेल्स आ जाएंगे और how to submit का भी ऑप्शन है, तो एक बार देख लेना। बाकी मैं स्टेप बाय स्टेप तो आपको दिखाने वाला हूं, तो इसको भी आप ये जो स्टेप्स है इसको भी आप इग्नोर कर सकते हो, बहुत जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ जानना जरूरी होता है तो वो एक बार जरूर पढ़ लेना आप। तो वापस हमें बैक जाना है और लॉगिन वाला सेक्शन है वहां पे लॉगिन करना है। अब यहाँ पे 12 डिजिट का आधार नंबर जो है उसको एंटर करना है, उसके बाद कैप्चा कोड एंटर करना है, उसके बाद सेंड ओटीपी सेलेक्ट करना है, फिर जो भी ओटीपी आएगा आपके रजिस्टर्ड नंबर पे उसको एंटर करना है, उसके बाद लॉगिन करना है। ये बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे कोई ज्यादा तामझाम नहीं है, तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप आप देखते रहना बस। अब फिर से यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपडेट का जो सेक्शन है उसको सिलेक्ट करना है, उसके बाद फिर से नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ प्रोसेस फ्लो बताया जाता है जिसको मैं स्टेप बाय स्टेप करके दिखाई रहा हूँ, तो नेक्स्ट स्टेप करते जाना, यहाँ पे इतना कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ आपके डिटेल्स आएंगे, यहाँ देखना है कि सारे डिटेल्स सही हैं या नहीं है, उसके बाद ही वेरीफाई करना। अगर सारे डिटेल्स सही हैं तो नीचे जो वो बॉक्स बना हुआ है ना उसमें टिक करके आई वेरीफाई कर देना। तो अब यहाँ डॉक्यूमेंट अपडेट करने का जो ऑप्शन है वो आ चुका है, तो इसको सही से देखना है और सुनना है, ये स्टेप बहुत जरूरी है। सबसे पहले मैं बता दूं कि डॉक्यूमेंट साइज जो होना चाहिए वो 2 एमबी से कम होना चाहिए, पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं होना चाहिए, और जो फाइल फॉर्मेट है वो होना चाहिए जेपीईजी, पीएनजी और पीडीएफ। इनको आप पहले से करके रख लेना तो आपको ईजी होगा, या फिर साथ ही साथ आप करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने एक एआई टूल का भी लिंक डाल दिया है जिससे कि आपको सहूलियत हो जाएगी, तो कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं है आपको। अब यहाँ दो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन मिलता है, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी पीओआई और प्रूफ ऑफ एड्रेस जिसका है पीओए। तो अब यहाँ पे क्या करना है कि एक एक करके दोनों में हमें डॉक्यूमेंट्स अपडेट कर देना है।
दोनों में ही बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, तो जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल है तो वो उसको अपलोड कर देना। अब यहाँ पे जो चीज ध्यान रखना है वो ये है कि जैसे ही आप अपलोड करते हो तो ग्रीन सा एक लाइन बन के आता है लास्ट में। अगर वो लाइन बन के आ रहा है तो इसका मतलब आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सही से अपडेट हो चुका है। अगर रेड आता है तो आपको फिर से उसको रीसाइज या फाइल फॉर्मेट है उसको फिर से देखना होगा। तो अब डॉक्यूमेंट अपलोड कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अब यहाँ पे हमें व्यू एंड अपलोड पे जाके फाइल सेलेक्ट करना है, अपलोड करना है और कंटिन्यू टू अपलोड कर देना है। उसके बाद जो मैंने जैसा आपको बताया था कि जब डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा तो ग्रीन वाला अगर बार आता है तो सही है, अगर रेड वाला बार आ रहा है तो वो गलत है, तो उस चीज का आपको ध्यान रखना है। उस, उसके बाद आई हेयर बाय वाला जो कंसेंट है उसको सिलेक्ट करना है और एक्सेप्ट कर लेना है। और उसके बाद एक पॉपअप में हमें ओके वाला ऑप्शन आएगा, उसको भी सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ क्लियरली आपको दिख जाएगा कि कोई भी फी आपको नहीं पे करना है अपडेशन के लिए, या फिर मैं बोलूं अपडेट करने के लिए आपको एक भी पैसा नहीं देना है। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ आ रहा होगा, स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा। इसके बाद एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप आएगा जिसको आपको डाउनलोड कर लेना है। साथ साथ मैं बोलूंगा कि फोटो भी क्लिक करके रख लेना, क्योंकि इसी के थ्रू आप उसको ट्रैक कर पाओगे, या फिर मैं बोलूं कि आपके पास एक स्लिप रहेगा जिसके थ्रू आपको जब अगर नहीं अपडेट होता है तो इसके थ्रू आप जाके उनसे बात कर सकते हो, फिर वो आपकी हेल्प जरूर करेंगे। बाकी अगर आपको इसको ट्रैक कैसे करना है वो मैं बताऊं तो आप जैसे ही डैशबोर्ड वापस से जाते हो वहां पे माई रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन आता है, उसके नीचे जो भी अपडेट चल रहा होगा आपके आधार को लेके वहां पे आपको दिख जाएगा। तो गाइज ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस था, लेकिन ये बहुत जरूरी प्रोसेस है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। तो अगर अभी भी आपका कोई सवाल है या कोई दिक्कत हो रही है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख देना, हम जरूर उसको रिवर्ट करेंगे। टिल then मिलते हैं अगले वीडियो में, और हाँ, चैनल को लाइक फॉलो शेयर करना मत भूलना। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और इस तरह के वीडियो और चाहिए तो आपको आना है F double I B E R fibre Hindi पे, और वहां पे आपको बहुत सारे साइबर कॉन्टेंट मिलने वाले हैं जो कि इंडिया टुडे का ही है। So stay tuned.